Hello friends, मैं हूं केपी सिंह, आप देख रहे हैं मेरा चैनल पढ़ोगे तो बढ़ोगे। अगर आप सीखना चाहते हैं रोज़ कुछ नया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आप तक पहुंचे वीडियो सबसे पहले। तो मैं लाया हूं आपके लिए class 12 चैप्टर नंबर 5 का इंट्रो पार्ट 2। पार्ट 1 में हम लोगों ने संतत के बारे में जानकारी ली थी और कुछ जानकारी और बची हुई है तो उनको हम लोग यहाँ पर लेने वाले हैं। तो चलिए आगे देख लेते हैं। हम लोगों ने लास्ट क्लास में पढ़ा था संतत फलन, ठीक है, और असंतत फलन कैसे कैसे हो सकते हैं, कैसे बताएंगे कि ये संतत फलन है या नहीं। अब त्रिकोणमितीय अनुपात में हम लोग यहाँ बात कर लेते हैं। तो अगर हमारे पास फलन कोई लिखा हुआ है y बराबर sin x, ठीक है, ये एक हमारे पास फलन है त्रिकोणमितीय अनुपात का और हमें पता करना है कि sin x एक संतत फलन है या नहीं। तो इसको हम पता करने के लिए ग्राफ का प्रयोग करेंगे और साइन का ग्राफ हम लोग देखते हैं कैसा होता है। तो साइन का ग्राफ बनाने के लिए ये यहाँ पर एक रेखा ऐसे खींच ली और यहाँ पर एक रेखा ऐसे खींच ली, ठीक है। और ये हम कह दें कि ये हमारा x अक्ष है और ये y अक्ष है, ये ऋण y अक्ष है। तो साइन में हम यहाँ पर ये वैल्यू हमारी ज़ीरो है, ये हमारी वैल्यू पाई है, पाई सॉरी पाई बाई टू, ये वैल्यू हमारी पाई है, ये थ्री पाई बाई टू, ये टू पाई और ये फाइव पाई बाई टू। तो देखिए इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से होता है। इस प्रकार से कुछ इसका ग्राफ होता है, ठीक है। इसको यहाँ बना देते हैं।
ये ये जो हमने ग्राफ बनाया है ये साइन का ग्राफ है। ठीक है, और आप खुद देख रहे होंगे कि इस ग्राफ को बनाने के लिए कहीं पर भी आपको कलम उठाने की ज़रूरत नहीं है। जहाँ पर ये वैल्यू है एक और ये वैल्यू है माइनस एक, ये वैल्यू है ज़ीरो, ठीक है। तो साइन एक्स का जब हम ग्राफ बनाते हैं तो ग्राफ से हमको पता चलता है कि इसके ग्राफ बनाने में आपको कहीं पर भी पेन उठाने की आवश्यकता नहीं है, इसलिए ये साइन एक संतत फलन है। कैसा फलन है? संतत फलन है। तो इसी प्रकार हम बढ़ जाते हैं, ज़रा उसको भी चेक कर लेते हैं। बची हुई वैल्यू कॉस एक्स, कि कॉस एक्स हमारा संतत फलन है या नहीं। तो फंक्शन हमारा है y बराबर कॉस एक्स। कॉस एक्स एक संतत फलन है या नहीं, ये चेक करने के लिए पहले हम इसको ग्राफ बना लेते हैं इसका। ये हमने वाई एच बना लिया, ये हमने एक्स एच बना लिया, वाई डैश। सबसे पहले ये है ज़ीरो, ये है पाई बाई टू, ये है three pi by two, sorry pi, ये है थ्री पाई बाई टू, ये है टू पाई और ये है फाइव पाई बाई टू। ये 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 और ये। तो देखिए जब इसका ग्राफ बनाएंगे तो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से होता है।
ये तो कुछ इस प्रकार से हमारा cos x का फलन होता है, ठीक है। अब ये फलन जो हमने बनाया है, यहाँ पर ग्राफ बनाकर आपको दिखाया है, तो इसको देख के आपको खुद पता चल रहा होगा, प्लस का एक, माइनस का एक, जीरो, कि यह कैसा फलन है। क्योंकि cos x के ग्राफ को बनाने के लिए हमने कहीं पर भी पेन को नहीं उठाया, सीधे आप पेन रखें और बनाते चले जाएं। इसलिए cos x का फलन एक कैसा फलन है, संतत फलन है। इसलिए कैसा फलन है, संतत फलन है। अब हम आ जाते हैं अपने तीसरे ग्राफ पर, y बराबर tan x। हमारा क्या फलन है, y बराबर tan x। तो देखिए, इसको बनाने के लिए हम यहाँ क्या करते हैं, एक ग्राफ बना लेते हैं कुछ इस प्रकार से।
ये हमारा एक्स अक्ष है, ये एक्स डैश है, ये वाई अक्ष है, ये वाई डैश है। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, सारे बना लेते हैं सिंबल। ये है हमारा पाई बाई टू, ये हमारा है पाई, ये है थ्री पाई बाई टू, इधर माइनस का पाई बाई टू, माइनस का पाई और माइनस का थ्री पाई बाई टू। और इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार से होता है, बहुत ध्यान से देखिएगा। अगर हम यहाँ पर पहले डिवाइड कर दें इसको, पहले ही हम यहाँ पर डिवाइड करते हैं ऐसे करके, तो कुछ आसानी हो जाएगी ग्राफ बनाने में। ये ग्राफ नहीं बना रहे हैं, ये केवल हम डिवाइड कर रहे हैं इस पोर्शन को, ताकि ग्राफ बनाने में आसानी हो। ठीक है, ठीक, इसको थोड़ा सा सही कर लेते हैं। ठीक है, तो अब यहाँ पर ग्राफ बनाने जा रहे हैं, तो ग्राफ कुछ इस प्रकार से बनेगा कि यहाँ पे हम ऐसे करके ये ऐसे ले जाएंगे और ये ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ पर हम यू ले जाएंगे, यू ले जाएंगे और बस ये टच नहीं कराएंगे, बहुत ध्यान रखिएगा। पाई बाई टू में आपको टच नहीं कराना है, ठीक है। ऐसे यहाँ पर भी ऐसे, यहाँ पर भी ऐसे बनाएंगे। तो ये हमारा ग्राफ है टेन का।
ये देखिए, ठीक क्लियर है, मैंने हाईलाइट कर दिया उसको, तो आपको समझ में आ गया होगा कि tan x का ग्राफ कैसे बनेगा। अब यहाँ पर देखिए, हमने टच करने को मना किया था, यहाँ पर देखिए हमने टच करने को मना किया था, बिल्कुल बिल्कुल भी आप टच नहीं करेंगे। यहाँ पर भी हमने मना किया था टच नहीं करेंगे, यहाँ पर भी हमने मना किया था टच नहीं करेंगे, यहाँ पर भी नहीं करेंगे और यहाँ पर भी नहीं करेंगे। ऐसा क्यों? क्योंकि इन पॉइंटों पर tan हमारा अपरिभाषित होता है, इसलिए यहाँ पर हम इसको टच नहीं कराएंगे। कहाँ पर, कहाँ पर अपरिभाषित होता है? पाई बाई टू पर, पाई बाई टू पर होता है, थ्री पाई बाई टू पर होता है, ठीक है ना। इसी प्रकार आगे भी, यानी हम लिख सकते हैं two n plus one pi by two value पर हमारा tan कैसा होता है? अपरिभाषित होता है। तो tan हमारा संतत फलन है, सभी रियल पर, सभी रियल नंबर पर संतत फलन है, सभी रियल नंबर पर संतत फलन है, लेकिन, लेकिन टू एन प्लस वन पाई बटे दो पर। क्लियर है? Two n plus one pi बटे दो पर हमारा ये संतत फलन नहीं है। यहाँ तक बताएं, किसी प्रकार का कोई भी डाउट अगर आपके पास हो तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो हमने साइन का ग्राफ देख लिया, कॉस का ग्राफ देख लिया, टेन का ग्राफ देख लिया, और हमने यहाँ से ग्राफ देखकर पता कर लिया कि अब संतत फलन है या नहीं है। तो साइन सदैव संतत फलन है, कॉस सदैव संतत फलन है, चाहे वो धन दिशा हो चाहे वो ऋण दिशा। हमने ग्राफ तो है जो धन दिशा की ओर बनाया, लेकिन आप ऋण दिशा की ओर भी उसको आगे बढ़ा सकते हैं। टेन भी हमारा संतत फलन है, लेकिन कुछ वैल्यू पर छोड़कर जहाँ जहाँ उसका मान अपरिभाषित हो जाता है, two n plus one pi by two पर आप एन की वैल्यू पुट कर दीजिए, आपको सारी वैल्यू मिल जाएंगी। एन का मान आप रख सकते हैं जीरो, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है ना। और यहाँ पर आप क्या करेंगे, रख देंगे, तो एन का मान जीरो रखेंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, पाई बाई टू, ठीक है। अगर आप एन की जगह पर एक रखेंगे तो दो एक थ्री पाई बाई टू मिल जाएगा, दो रखेंगे तो फाइव पाई बाई टू मिल जाएगा। और ज़रूरी नहीं कि आप यहाँ पर धन पूर्णांक रखें, आप ऋण पूर्णांक भी लिख रख सकते हैं। माइनस रखेंगे तो ऋणात्मक आ जाएगा। क्या क्लियर है? तो इस तरीके से हम लोग इसको लगा सकते हैं। देखिए आगे कुछ प्रमेय हैं, उन प्रमेय को सीख लेते हैं। तो पहली प्रमेय हमारे पास क्या है, यदि f x comma g x x बराबर ए पर संतत है तो f x plus g x x बराबर ए पर संतत होगा। दूसरा है, यदि f x comma g x x बराबर ए पर संतत है तो f x minus g x x बराबर ए पर संतत होगा। तीसरी प्रमेय है, यदि f x comma g x x बराबर ए पर संतत है तो f x into g x x बराबर ए पर संतत होगा।
यदि f x comma g x x बराबर ए पर संतत है तो एफ एक्स बटे जी एक्स एक्स बराबर ए पर संतत होगा, परंतु g x not equal to zero होना चाहिए। ठीक है, तो ये हमारे कुछ चार प्रमेय हैं। इन प्रमेय का उपयोग हम कहीं पर भी कर सकते हैं। अगर हमको ज़रूरत पड़ेगी तो इन चार प्रमेयों के हम ज़रूरत उपयोग करके क्वेश्चन को लगा सकते हैं। ठीक है ना। तो आज का इंट्रो हम लोग रखेंगे इतना ही, क्योंकि आज का इंट्रो हमारा समाप्त हो चुका है और जो बाकी चीज़ें हैं वो हम लोग अभ्यास में धीरे-धीरे सीखते जाएंगे और फाइव ए शुरू करेंगे। क्लियर है? तो फाइव ए बहुत जल्द हम लोग नेक्स्ट वीडियो में पढ़ने वाले हैं। तो उम्मीद करते हैं कि आज जो भी आपको बताया गया है बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए। और Telegram channel पर जुड़ने के लिए नीचे टेलीग्राम का लिंक दे रखा है, वहाँ से जाकर उसको भी सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको नोट्स प्रोवाइड हो जाएं। और वहाँ पर मैं अक्सर सूत्र वगैरह सुनता रहता हूँ, तो आप उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें।